जय हिंद। सीटेट 2024-25 जैसा कि आपको मालूम है कि सीटेट 2024-25 का नेक्स्ट एग्ज़ाम यानी आगामी एग्ज़ाम लगभग दिसंबर जनवरी में हो सकती है। सीटेट अभी के समय में कितना महत्वपूर्ण हो गया है, ये किसी से छिपी नहीं है, क्योंकि अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, अगर आपने बीएड किया है, डीएलएड किया है, तो स्वाभाविक रूप से अगर प्राइमरी लेवल का टीचर बनना चाहते हैं वन टू फाइव और सिक्स टू एट का, तो आपको सीटेट करना ही होगा। और सीटेट साल में दो बार इसकी वैकेंसी आती है और क्वेश्चन का लेवल किस कदर होता है कि रिजल्ट परसेंटेज इसका मिनिमम होता है, इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। क्योंकि सीटेट का लगातार batch platform by Navin Kumar Singh coaching में चलता रहा है, तो उसी कड़ी में हमने लगातार सुधार भी करते, हम लगातार सुधार भी करते रहे हैं और हमेशा बेहतर करने की कोशिश भी की है और टीम को भी धीरे धीरे मजबूत करने का प्रयास किया है कि जिससे कि आपकी सफलता में बिल्कुल पूरी तरीके से हम लोग सहायक सिद्ध हो पाएँ। अच्छी टीम जब तक नहीं रहेगी, अच्छे अच्छे कंटेंट आपको जब तक नहीं मिलेंगे, तो स्वाभाविक है कि सफलता मिलेगी कि नहीं मिलेगी, यहाँ पर कन्फ्यूजन की स्थिति बनी रहेगी। तो इसी कड़ी में इस बार जो सीटेट का अभी जस्ट आज से अपना बैच स्टार्ट हुआ है, ऑनलाइन में platform by Navin Kumar Singh app पर मिनिमम कॉस्ट में, मिनिमम कॉस्ट का मतलब यूँ समझिए कि वन टू फाइव का मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में बैच, जो कि ऑल ओवर इंडिया में सबसे सस्ती बैच है, और सिक्स टू एट का पाँच सौ निन्यानवे, और अगर one two five six to eight दोनों करना चाहते हैं तो मात्र छः सौ निन्यानवे। अब इसी से आप अंदाज़ा लगा लीजिए इससे सस्ती क्या बैच हो सकती है। और ऑफलाइन मोड में करना चाहते हैं आराम से मंडे से, अब आगामी मंडे से अपना बैच स्टार्ट होगा, दो बजे से सात बजे उसका टाइमिंग होगा। पहले आकर के दो दिन, तीन दिन, चार दिन आप डेमो करिए, अगर अच्छा लगेगा तो उसको कंटिन्यू करिए। इस दावे के साथ इसलिए हम बोल रहे हैं कि हमको पूरा भरोसा है कि आपको अच्छा लगेगा ही लगेगा, अपनी पूरी टीम पर हमको भरोसा है। और बेहतर रिजल्ट के लिए इस बार हमने उसमें टेस्ट ऐड किया है, फुल सिलेबस का टेस्ट, वन टू फाइव का, सिक्स टू एट का, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट, क्योंकि आपको मालूम है कि सीडीपी और पेडागोजी की अगर हम बात करें तो डेढ़ सौ में से नब्बे मार्क्स का वेटेज इसी का हो जाता है। तो इस लेकर इस पर हमने खासा फोकस किया है कि और बेहतर परफॉर्मेंस के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो जब हम इससे रिलेटेड डेमो भी आगे चल करके देंगे मंडे से, संभवतः आप वहां भी देखेंगे। लेकिन पटना रहते हैं तो आराम से दो बजे आइएगा मंडे से, दो चार दिन डेमो देखिएगा, संतुष्ट होइएगा तो कंटिन्यू करना है। और अगर आप ऑनलाइन मोड में हमसे जुड़ना चाहते हैं तो platform by Navin Kumar Singh app को डाउनलोड करके सीटेट सेक्शन में जा करके वहाँ हमने इंट्रो जो एक दिन अभी क्लास चलाया है उस वीडियो को ओपन कर दिया है, तो उस वीडियो को आप देखिएगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगी कि किस तरह की टीमें, टीम यहाँ पर पढ़ाती है, क्या कंटेंट रहता है आ, या क्या डिलीवर करती है। तो हम चाहते हैं कि बाकी बाकी बारी बारी से जो हमारे टीचर्स हैं सीटेट के, वो अपना परिचय भी दें और अपने सब्जेक्ट के बारे में एक शॉर्ट में थोड़ा आपको बताते चले जाएं, जिससे कि आपको समझने में और आसानी हो जाए। सबसे पहले हम हिंदी के सन्निमेश सर की बात करेंगे। सन्निमेश सर हिंदी आपको पढ़ाएंगे लैंग्वेज पेपर, और ज़बरदस्त इनका पकड़ रहा है अपने सब्जेक्ट में, और हमको लगता है कि पूरा लाभ इसमें मिलेगा और 30 में कितना मार्क्स आप ला सकते हैं इस पर भी सर चर्चा करेंगे। सर।
धन्यवाद सर। सभी साथियों को नमस्कार। प्लेटफॉर्म बाय नवीन सिंह के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं सन्निवेश राय आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, जब सीटेट की बात करते हैं तो सीटेट में हिंदी एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है और आपको पता है कि यहां से 30-30 क्वेश्चंस यानी कुल मिलाकर के 150 क्वेश्चंस आपके आते हैं। हालांकि इसमें हम लोग शिक्षण शास्त्र की जब बात करते हैं तो हर पार्ट से आपके 15-15 क्वेश्चन शिक्षण शास्त्र से भी आते हैं, तो ये भी एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। और हिंदी के अंतर्गत जो आपके 15 क्वेश्चन व्याकरण के हैं और 15 क्वेश्चन शिक्षण शास्त्र के हैं, वो पूरा हिंदी के अंतर्गत हम आपको कवर कराएंगे। हालांकि सीडीपी के जो शिक्षक हैं वो भी आपको उनके थ्रू भी शिक्षण शास्त्र पढ़ने का अच्छा मौका मिलेगा, बेहतर टीचर हैं। तो कहने का सेंस ये है कि आपको सीटेट की तैयारी किस प्रकार से करनी है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि सर कैसे पढ़ें हम, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत बड़े बड़े होते हैं। तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप प्लेटफॉर्म के एक अच्छे प्लेटफॉर्म से जुड़े हैं और आपको एक उच्च शिक्षण यहां पर आपको प्रदान भी किया जाएगा अच्छे शिक्षकों के माध्यम से। हम आपके साथ हिंदी के सेशन के साथ जुड़ेंगे। इसके बाद आपको अगले शिक्षक जो है कि बताएंगे यहाँ पर। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.
नमस्कार साथियों, मैं रमाशंकर सर, सीडीपी के अध्यापक, प्लेटफॉर्म बाई नवीन सिंह के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, सी टेट में हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके पेडोलॉजी और सीडीपी के रहते हैं, यानी 90 क्वेश्चन की भागीदारी होती है। और इस 90 क्वेश्चन को अब की बारी हम लोग ऐसे पढ़ा जाएगा जादू मंत्र के तरह, शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से भी, विस्तृत अध्ययन के माध्यम से भी, कि आपको लगेगा कि कितने बेहतरीन तरीके से हम एक एक यानी चार चार पांच पांच लाइन के क्वेश्चनों को हम केवल ऐसे ट्रिक बताएंगे कि आप तुरंत देखते आंसर मार देंगे। जैसे इसमें हम लोग ये हिंदी का मान ली तीस क्वेश्चन आपका साइको का हो जाता है, तीस आपका हिंदी का होता है, तीस आपका लैंग्वेज सेकंड का हो जाता है, जैसे जिसमें संस्कृत, इंग्लिश, उर्दू में से आप एक विषय लेते हैं। फिर जो है आपका तीस क्वेश्चन मैथ का और तीस ईवीएस का, ये वन टू फाइव के लिए होता है। और इसमें जो है कि जब हम छः से आठ की बात करते हैं तो उसमें तीस नंबर का आप देखे होंगे कि तीस नंबर का साइको होता है, तीस नंबर का हिंदी होता है, तीस नंबर का सेकंड लैंग्वेज होता है। और जो आर्ट के अभ्यर्थी होते हैं उसमें सामाजिक विषय के आपके साठ क्वेश्चन होते हैं, जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और अध्यापन संबंधी मुद्दे होते हैं। और उसके बाद जो बच्चे साइंस ग्रुप के होते हैं वो मैथ, साइंस और शैक्षिक मुद्दे उनके लिए होते हैं। तो मित्रों, जितना इसका आपके अध्यापन संबंधी मुद्दे होंगे, पेडोलॉजी संबंधी होंगे, शिक्षण होंगे, सीडीपी के पार्ट होंगे, ये टोटल पार्ट हम देखेंगे देखेंगे देखेंगे। और चाहे आपको विश्वास भी दिलाता हूं कि इसमें आपको 100 परसेंट मार्क दिलाने का प्रयास करेंगे। साथ ही हमारे इस पूरे भारत से जिस भी राज्य से आप बिलोंग करते हो उस राज्य से हमारा ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों चलता है। आप ऑनलाइन वहां से परचेज कर सकते हैं जो यहाँ आ नहीं सकते हैं। बाकी हमारे जो पटना के साथी हैं वो पटना में यहाँ भिखना पहाड़ी में ऑफलाइन बैच भी स्टार्ट है। आप यहाँ आए और हमसे जुड़ें। मैं विश्वास के साथ आपको और गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपको किसी हर हाल में सी टेट परीक्षा अच्छे अंकों के साथ क्वालिफाई कराया जाएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू सर. मैं आपका चौहान सर, इंग्लिश की कमान संभालूंगा मैं सीटेट में। और जहां तक आप इंग्लिश की बात करेंगे, आपके थर्टी क्वेश्चंस वहां पे देखने को मिलते हैं, जहां पे फिफ्टीन क्वेश्चंस इंग्लिश पेडागॉजी से आएंगे, जिसको हिंदी में आप शिक्षण शास्त्र कहते हैं। तो इंग्लिश में फिफ्टीन क्वेश्चन पेडागॉजी से और फिफ्टीन आपके ग्रामर और कॉम्प्रिहेंशन से देखने को मिलता है, जो बिल्कुल बेसिक रहता है आपका। पेडागॉजी बच्चे समझ नहीं पाते क्योंकि वहाँ पे लैंग्वेज का गेम होता है, बच्चे लैंग्वेज समझ नहीं पाएंगे। जब हमसे आप जुड़ेंगे तो हर एक टॉपिक को पहले हम थ्योरी के तहत पढ़ते हैं, फिर उस पर हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। और आपका ये संस्था जो है, अगर आप ऑफलाइन हमसे जुड़ना चाहते हैं तो यह है हमारा पटना सैदपुर मोड़ भिखना पहाड़ी में platform by Navin Kumar Singh. Online offline दोनों मोड में आपका चलेगा और आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही ईमानदारी से हर एक टीचर हर एक टॉपिक को पढ़ाएंगे। इंग्लिश का कमान मैं आपका संभालूंगा, पूरे ईमानदारी से संभालूंगा।
चलिए गुड इवनिंग आप सभी को। देखिए मैं आपको साइंस पढ़ाऊंगा और आपको ये पता होगा अगर साइंस का पेपर देखे होइएगा सीटेट का तो बाकी एग्जाम के साइंस के पेपर से थोड़ा इसका अलग होता है। बाकी एग्जाम में क्या होता है कि एक लाइन या दो लाइन का क्वेश्चन होता है जिसमें आप ऑप्शन पे जाते तो कई बार छोटा छोटा ऑप्शन होता है, आप एलिमिनेट कर लेते हैं। लेकिन अगर सीटेट का साइंस देखिएगा तो जैसे आपका प्रेडिकल जो करते थे उस टाइप का आपका पूरा लॉजिकल साइंस होता है। तो इसमें हमें सिर्फ याद करने से काम नहीं चलेगा, पूरे अच्छे से समझ बनाना पड़ेगा साइंस के पेपर पे, तब हम जा करके वहाँ पे लॉजिक लगा करके क्वेश्चन को सोल्व कर पाएँगे। तो जब हम यहाँ साइंस पढ़ेंगे तो बिल्कुल आपका जैसा सीटेट का पैटर्न है उस बेस पे हम आपको थ्योरी भी कराएँगे और साथ साथ आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस कराएँगे और टेस्ट चलेगा, टेस्ट को भी दीजिएगा, जिससे आपका पूरा ओवरऑल साइंस एक बेस्ट तरीके से डेवलप हो जाएगा और समझ भी बन जाएगा साइंस पे, जिससे आप पूरा में पूरा मार्क्स आप स्कोर करने के लायक बन पाइएगा। और ये आपका ऑफलाइन में भी चलेगा और ऑनलाइन में भी चलेगा। बहुत बार लोगों को शक हो जाता है कि क्या फीस इतना कम है तो क्वालिटी बेहतर मिलेगा। क्वालिटी के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। अगर थोड़ा भी टेंशन है तो आइए यहाँ ऑफलाइन बैच में डेमो क्लास मिलेगा। पहले आप क्वालिटी को समझिए, परखिए, उसके बाद एडमिशन लीजिए। चाहे ये फैसिलिटी आपका ऑनलाइन में भी डेमो क्लास दिया गया है, पहले टीचर को समझिए, बुझिए, कंटेंट को समझिए, उसके बाद आप हमारे साथ जुड़िए। हम आपको बेस्ट इफर्ट लगा करके आपसे भी मेहनत करवाएँगे और हम खुद भी करेंगे और आपको बेस्ट रिजल्ट दिलाएँगे। हम इतना ही तक रखते हैं।
मैं इसके कश्यप नवीन सर के कोचिंग में प्लेटफॉर्म कोचिंग से माध्यम से आपका स्वागत करता हूँ। विद्यार्थीगण देखिए, सबसे महत्वपूर्ण सीटेट क्या होता है? आपको याद होगा कि संविधान में छियासीवां संविधान संशोधन करते हुए जोड़ा गया कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चे को निःशुल्क गुणवत्तापूर्ण अर्थात क्वालिटी के साथ और अनिवार्य शिक्षा दिया जाएगा। तो क्वालिटी के साथ शिक्षा कैसे प्राप्त हो जब शिक्षक क्वालिटी वाले हों? उसी को आधार बनाकर सीटेट एग्जाम लेता है। उसका मूल थीम क्या होता है? दो पंक्ति के बीच के पंक्ति को पढ़ो। अब दो पंक्ति के बीच में तो खाली पंक्ति कुछ होता नहीं है, अर्थात उस दो पंक्ति में जो लिखा हुआ है उसके पीछे का भावार्थ क्या है। जब आप खुद शिक्षक उस भावार्थ से परिचित होंगे तभी विद्यार्थी को उसके पीछे छिपे हुए भाव को बता पाएँगे। तो दो पंक्ति के बीच का भावार्थ को बेहतर तरीके से स्टेप बाय स्टेप तोड़ तोड़ कर इस प्रकार से पढ़ाया जाएगा, ताकि आपका जब कंसेप्ट क्लियर होगा, जब आप में तार्किक क्षमता होगी, तब आप अच्छे तरीके से शिक्षण कार्य दे सकते हैं। अर्थात वहां जो शिक्षा का था गुणवत्तापूर्ण, यही गुणवत्तापूर्ण है कि तथ्य का, फैक्ट का आपका बेहतर नॉलेज हो, समझ हो। रविन्द्रनाथ टैगोर की एक पंक्ति को याद रखिए, उन्होंने कहा था जब मैं विद्यार्थी था तो पढ़ाता था और जब मैं शिक्षक बना तो पढ़ता हूं। तात्पर्य यह है कि विद्यार्थी आए क्वेश्चन पूछ दिए तो क्वेश्चन का तार्किक उत्तर तभी आप दे पाओगे जब आपका बेहतर समझ होगा, बेहतर तरीके से उसके कंसेप्ट को आप। यहाँ हर एक जो आपका पॉलिटिकल साइंस है, जो ज्योग्राफी है, जो हिस्ट्री है, आजकल हिस्ट्री का प्रश्न क्या होता है, अधिकांशतः प्रश्न उसके कला से जुड़ा होता है। भारत के बारे में जानो, अतीत काल में हमने किस प्रकार से विज्ञान टेक्नोलॉजी को विकसित किया, या विश्व स्तर पर किस प्रकार पिरामिड बना दिए, किस प्रकार उस बड़े बड़े पत्थर को वहां ले जाया गया, तो उसका कंसेप्ट तैयार करना होता है। और यहाँ पर पूरी तरह जो सी टेट का जो आधार है, जो बेसिक लाइन है, दो पंक्ति के बीच के अध्ययन करो, उसको इस प्रकार से बतलाया जाएगा। आपने देखा होगा एनसीईआरटी बुक में कुछ कॉलम बनाकर पूछता है एक विद्यार्थी से तो इसका क्या उद्देश्य है, तो उसका अधिकांश प्रश्न उसी कॉलम पर होता है। तो वो हर कॉलम का जो प्रश्न उसमें है उसका क्या उद्देश्य है, क्यों पूछा जा रहा है, वो तमाम तथ्य को बतलाया जाएगा इस सरल शब्दों में, तार्किक रूप से, ताकि जब आपका कंसेप्ट क्लियर होगा तब आप प्रश्न को बड़े आसानी से हल कर पाएंगे और एक सुयोग्य शिक्षक बन पाएंगे। तो सुयोग्य शिक्षक बनना है, अपने देश के निर्माण में योगदान देना है, तो आइए सबसे बेहतर आपका जो माध्यम है, सबसे बेहतर जो मंच है, प्लेटफॉर्म बाय नवीन सिंह, इस मंच से जुड़ करके अपने और इस राष्ट्र के निर्माण में अपना योगदान दें। धन्यवाद।
धन्यवाद सर। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आई होगी, सारे फैकल्टीज आप अवगत हुए। अभी कुछ शिक्षक अब्सेंट थे, जैसे संस्कृत के सर अभी नहीं थे, मैथ वाले सर नहीं थे, समय अभाव कारण आपके सामने अभी नहीं आ पाए, लेकिन बेहतरीन शिक्षक हैं। हम तो आपको ये ये भी बोले कि ऑफलाइन मोड में आप डेमो के माध्यम से दो चार दिन क्लास करके देख भी सकते हैं। एक बात और हम बता देना चाहते हैं कि जो भी पूर्ववर्ती छात्र हैं, यानी कि पहले से सीटेट अगर यहाँ प्लेटफॉर्म में पढ़ाई किए होंगे, बाय चांस खुदा ने खास्ते अगर उनके साथ दिक्कत रही होगी तो उनको एक पैसा नहीं लिया जाएगा, उनको पूरी तरीके से निःशुल्क क्लास अलाउ किया जाएगा। तो आपका स्वागत है, आप वैसे छात्र भी आकर के क्लास कर सकते हैं। बाकी मंडे से दो बजे से आपका क्लास प्रारंभ होगा, ऑनलाइन मोड में भी और ऑफलाइन मोड में भी। आप निश्चित रूप से जुड़िए और इसका लाभ उठाइए। धन्यवाद।